Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 1 अक्टूबर और 1 अक्टूबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में इसरो के द्वारा गगनयान मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को चुना गया है? तो मैं आपको बता दूं कि इसरो और वायुसेना इन दोनों ने ही मिलकर भारत के पहले मानवयुक्त मिशन, जिसका नाम क्या है, गगनयान, इसके लिए कुल 12 अंतरिक्ष यात्रियों को चुना है। और इन 12 अंतरिक्ष यात्रियों को एक महीने की ट्रेनिंग के लिए रूस भेजा जाएगा और एक महीने की ट्रेनिंग के बाद रूस इन 12 अंतरिक्ष यात्रियों में से कुल 4 को सेलेक्ट करेगा। यह है गगनयान मिशन। और बात यहाँ पर गगनयान मिशन की की जा रही है तो आप लोगों को याद आ रहा होगा इसी वर्ष यानी कि जनवरी 2019 में इसरो के द्वारा ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर का उद्घाटन किया गया था इसी गगनयान मिशन के लिए। और कहाँ किया गया था? बैंगलोर में। और बात यहाँ पर इसरो की आई है यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? बैंगलोर में। और बैंगलोर को भारत की सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है, यहीं पर इसरो का हेडक्वार्टर स्थित है। और इसके हेड कौन है? तो प्रेजेंट टाइम में इसरो के अध्यक्ष हैं के शिवान। और के शिवान को रिसेंटली एक अवार्ड से सम्मानित किया गया है, कलाम अवार्ड। और किसने सम्मानित किया है? तो इन्हें कलाम अवार्ड से तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा सम्मानित किया गया है। तो ये आप याद रखिएगा। और इसरो की तीन प्रमुख स्कीम्स हैं, योजनाएं हैं जो कि एग्जाम का पार्ट बनती हैं। एक है उन्नति, एक है संवाद कार्यक्रम जो कि स्कूली बच्चों के लिए शुरू किया गया था, संवाद कार्यक्रम उन्नति, और एक है युविका। और युविका की फुल फॉर्म क्या है? युवा विज्ञानी कार्यक्रम यानी कि यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम। यह है युविका की फुल फॉर्म, याद रखिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीडिया में भारत की सबसे शक्तिशाली महिला का नाम किसे दिया गया है? यानी कि most powerful woman in India, यह खिताब दिया गया है कल्ली पुरी को। कल्ली पुरी को ब्रिटिश संसद में मीडिया में भारत की सबसे पावरफुल वुमन का खिताब दिया गया है। और यह है कौन? तो कल्ली पुरी वर्तमान में इंडिया टुडे ग्रुप की उपाध्यक्ष के रूप में कार्यरत है। इनका नाम आप जरूर याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय पहलवान विश्व में 86 किलोग्राम कैटेगरी में वर्ल्ड का नंबर वन पहलवान बन गया है? तो यह बन गए हैं दीपक पुनिया। और दीपक पुनिया अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए भी क्वालिफाई हुए हैं, इनका नाम आप याद रखिएगा। और यह रैंकिंग किसके द्वारा जारी की गई? यह रैंकिंग जारी की गई UWW के द्वारा। और UWW के द्वारा जारी रैंकिंग में दीपक पुनिया बने हैं वर्ल्ड के नंबर वन रेसलर 86 किलोग्राम कैटेगरी में। और यहाँ पर बात आई है UWW की, यानी कि यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग। इसकी स्थापना हुई थी 1912 में। हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? लॉजन, स्विट्जरलैंड में। और इसके अध्यक्ष कौन है? तो UWW के प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष है नेनाद लालोविक। इनका नाम आप याद रखिएगा। और कोई भी यदि खिलाड़ी फेमस है, करंट से रिलेटेड है और एग्जाम का पार्ट बनता है, तो उनसे रिलेटेड स्टेट का नाम पूछा जाता है कि वह किस राज्य से या किस देश से बिलोंग करते हैं। तो दीपक पुनिया बिलोंग करते हैं हरियाणा से। इनका नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 30 सितंबर को कौन सा इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया गया? तो यह मनाया गया विश्व अनुवाद दिवस, यानी कि वर्ल्ड ट्रांसलेशन डे। सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी थीम। तो इस बार की थीम थी the changing face of translation and interpreting. मैं फिर से बोल देती हूँ, the changing face of translation and interpreting थी इस बार के विश्व अनुवाद दिवस की थीम। और यह मनाया क्यों जाता है? तो बाइबल के जो अनुवादक थे, यानी कि ट्रांसलेटर थे जो बाइबल के, उनका नाम क्या था? सेंट जेरिम। उन्हीं की याद में 30 सितंबर को मनाया जाता है विश्व अनुवाद दिवस। और बाकी ऑप्शन में जो नाम लिखे हैं, जो इंपॉर्टेंट डेज के नाम लिखे हैं, वह भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सितंबर में ही मनाया गया 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे, इसकी थीम थी tourism a job a better future for all. फिर रेबीज दिवस मनाया गया 28 सितंबर को। 29 सितंबर को क्या मनाया गया? 29 सितंबर को मनाया गया वर्ल्ड हार्ट डे, इसकी थीम क्या थी? माई हार्ट योर हार्ट। तो चारों इंपॉर्टेंट डे और इनसे रिलेटेड थीम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सबसे कम समय में पीरियोडिक टेबल यानी कि आवर्त सारणी बनाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया है? तो यह नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है मीनाक्षी अग्रवाल ने। और यह ऐसा रिकॉर्ड कायम करने वाली विश्व की पहली महिला बन गई है। और यह विश्व की पहली महिला बनी है, इसलिए इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन्होंने सबसे कम समय में पीरियोडिक टेबल बनाया है, तो कितना समय लगा इन्हें? इन्हें लगा कुल दो मिनट उनचास सेकेंड। और इन्होंने किनका रिकॉर्ड तोड़ा है? इन्होंने पाकिस्तान के हाफिज खुर्रम शहजाद का रिकॉर्ड तोड़ा है, जिनका रिकॉर्ड था तीन मिनट पंद्रह सेकेंड का। और इन्हीं का रिकॉर्ड तोड़कर अब मीनाक्षी अग्रवाल ने एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है दो मिनट उनचास सेकेंड का, इसलिए इनका नाम आप याद रखिएगा।
और बात यहाँ पर पीरियोडिक टेबल की की जा रही है, तो आपको मालूम होना चाहिए आधुनिक आवर्त सारणी के जनक किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है मेंडलीफ को। तो इनका नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में S A F F under eighteen football championship यह किस देश ने जीती है? तो यह चैंपियनशिप जीत ली है अपने देश भारत ने। और भारत ने किसे हराया है? भारत ने हराया है बांग्लादेश को, और बांग्लादेश को ही हराकर भारत ने यह चैंपियनशिप अपने नाम की है। और बात यहाँ पर की जा रही है एस ए एफ एफ की, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? एस ए एफ एफ की फुल फॉर्म होती है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन, इसकी फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना हुई थी 1997 में। इसका हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में, यानी कि न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया? तो S A F F under eighteen football championship इसका आयोजन किया गया था नेपाल की कैपिटल काठमांडू में, नेपाल में आयोजन किया गया था। तो नेपाल के बारे में जान लेते हैं। कैपिटल तो आपने जान ली, यहाँ की राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट कौन है? तो प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? के पी शर्मा ओली, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एमपी बिरला मेमोरियल अवार्ड 2019 यह किसे प्रदान किया गया? तो यह प्रदान किया गया फेमस भौतिक शास्त्री ही है, इनका नाम है थानु पद्मनाभन। इन्हें इस वर्ष का यह अवार्ड मिला है। और इस अवार्ड के बारे में हम जान लेते हैं, इसकी स्थापना हुई थी 1993 में। और यह अवार्ड दिया क्यों जाता है? तो एस्ट्रोनॉमी और स्पेस साइंस के क्षेत्र में एक्सीलेंसी के लिए यह अवार्ड दिया जाता है और इस बार का दिया गया है थानु पद्मनाभन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2018 यह किसे प्रदान किया गया? तो इसकी घोषणा तो पहले ही कर दी गई थी, लेकिन अब इस अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं के शिवा रेड्डी, जो कि एक तेलुगु कवि हैं। और इन्हें अवार्ड इनकी किस रचना के लिए दिया गया है, इनकी रचना का नाम भी पूछा जा सकता है। तो इनकी रचना का नाम है पक्का की ओट गिट लाइट, इनकी रचना का नाम है। और यह तेलुगु भाषी कवि हैं। इन्हें मिला है 2018 का सरस्वती सम्मान। और 2017 का किसे मिला था? यह मिला था शीतांशु यशचंद्र को। तो ये आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर सरस्वती सम्मान की की जा रही है, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? सरस्वती सम्मान की स्थापना की गई थी 1991 में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सारा टेलर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है, वह किस देश से बिलोंग करती है? तो यह बिलोंग करती है इंग्लैंड से।
और इंग्लैंड से आपको कुछ फैक्ट याद रखने हैं। आप सभी जानते हैं इस बार का आईसीसी वर्ल्ड कप कहाँ खेला गया था? यह खेला गया था इंग्लैंड में। और इसमें विजेता कौन रहा? तो विजेता भी इंग्लैंड ही रही। इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हराकर यह खिताब अपने नाम किया था। और आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 का आयोजन इंग्लैंड और वेल्स में किया गया था। और इंग्लैंड के एक पूर्व क्रिकेटर हैं जिनका नाम क्या है? एलिस्टर कुक। और एलिस्टर कुक को ही कुछ समय पहले नाइटहुड की उपाधि से भी सम्मानित किया जा चुका है, इसलिए इनका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने रमन सेट टू नामक छोटा उपग्रह लॉन्च किया है? और यह उपग्रह लॉन्च किया है अभी हाल ही में नासा ने। और नासा किस देश की स्पेस एजेंसी है? तो यह है अमेरिका की स्पेस एजेंसी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। और इसरो जो कि भारत की स्पेस एजेंसी है, इसके बारे में मैंने आपको अभी बताया है। और जैक्सा, तो जैक्सा है जापान की स्पेस एजेंसी। और जैक्सा की फुल फॉर्म क्या होती है? जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। यह है जाक्सा की फुल फॉर्म, याद रखिएगा। कल मैंने आप लोगों से पूछा था तमिलनाडु क्रिकेट एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इनका नाम है रूपा गुरनाथ। आप सभी ने इसका राइट आंसर दिया था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और एक ज़रूरी सूचना, जब Online Study Point की तरफ से आप लोगों को 1200 प्लस करंट अफेयर की मास्टर PDF प्रोवाइड कराई गई थी, तो उसके बाद मोर देन 95% स्टूडेंट्स इस PDF से सेटिस्फाइड थे और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट्स को काफ़ी मेल्स आए, फेसबुक में मैसेजेस आए, इंस्टाग्राम में मैसेजेस आए कि सेम इसी फॉर्मेट में मंथली PDF भी लॉन्च की जाए। तो मैं आपको गुड न्यूज़ दे दूं कि सेम उसी फॉर्मेट में, जिस फॉर्मेट में आप लोगों को 1200 प्लस करंट अफेयर का PDF प्रोवाइड कराया गया था डिटेलिंग के फॉर्मेट में, सेम उसी फॉर्मेट में अब आप लोगों को सितंबर माह का मंथली करंट अफेयर का PDF प्रोवाइड कराया जाएगा डिटेलिंग के साथ, जिसमें आप लोगों को 250 प्लस करंट अफेयर का PDF मिलेगा और टॉपिक वाइज इसमें डेटा कवर कराया जाएगा, ताकि आप लोगों को एक ही PDF में सारा डेटा एक साथ मिल सके। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.